बिहार के मुख्यमंतरी नितीश कुमार के काफिले पर हमले के आरोप में 13 लोगों को गिरफतार किया जा चुका है पटना के SSP ने कहा है कि काफिले पर पथराव करने वाले कई लोगों की पहचान की गए थे गौरीचक को सुहागी गाउं के रहने वाले एक सन्नी कुमार 7 अगस्ट को लापता हो गये थे सन्नी कुमार की तलाश की गई लिकिन वो नहीं मिले 21 अगस्त को सन्नी कुमार की लाश बेउर थाना के नालेय से बरामत की गई लोग शव को सड़क पर रखकर हंगामा कर रहे थे सन्नी कुमार के परिजनों का आरोप था कि सन्नी घर से 7 अगस्त से गायब था शिकायत के बाद गवरी चक थाने ने मामलेक के आरोपी से पैसा ले लिया और कारवाई नहीं की पुलिस अगर एक्टिव रहती तो सन्नी को बचाया जा सकता था थाना धक्ष पर लापरवाही करने का आरोप भी लगाया गया और कहा कि कारवाई में धिलाई बरती गई आरोपियों को सजा दिलाई जाए और सन्नी के सव को सड़क पर रखकर हंगामा लगातार किया जा रहा था तभी वहाँ से राज्जिक के मुख्या निटीश कुमार का काफिला रा गया जिसक्त मुख्यमंतरी के साथ है चलने वाली गाड़िओं पर हमला हुआ उस बक्त स्थियम निटीश कुमार इस काफिले में मौजूद नहीं थे किस्मत की बात है रही कि जिस वक्त मुख्यमंत्री कारकेट में चलने वाली गाड़ियों पर हमला हुआ था उस वक्त वहाँ पर उस काफिले में ही नहीं मौजूद थे गवरी चक के सुहागी गाम हुए इस हमले में सीयम के काफिले में तिन चार वाहनों को फारी नुकसान हुआ है घटना रविवार शाम पांच बज़े की बताई गई थी यह काफिला सुमबार को सीयम के दोरे के लिए एडवांस पार्टी के तौर पर किया गया था नितिश कुमार गया में निर्माड़ा धीन रबर डैम का निरेक्शन करने जाने वाले थे और जिले में सुखे की स्तिती पर एक बैठक की अधिक्षाब ही करना था नितिश कुमार हेलिकॉप्टर से गया जाएंगे और एक दिन पहले ही गाड़ियों का काफिला जा रहा था बिहार के मुख्यमंत्री नितिश कुमार के काफिले पर हमले के आरोप में 13 लोगों को पहले ही गिरफतार किया जा चुका है पटना के सस्पी ने का कि हमला करने वालों की पहचान पहले ही कर ली गई थी जिसमें 13 लोगों को जेल भेज दिया गया है बागी आरोक्यों की तलाश में लगातार फुलिस दविश्टे रही है और छापे बारी भी कर रही है हाला की लोगों का माना के बिहार में नई सरकार आने के बाद जंगल लाज की वापसी होने लगी है दरसल बिहार में एक बार फिर से पराधी बेलगाम हो गये हैं राज्य में एक ही दिन में पांच जिलों में हत्या की घटनाओं से संसनी फैल गई। इसके लाओ लूट पाट और छेडखाने के मामले भी सामने आए हैं। पहले बात करते हैं पटना के बिहता की जहां एक युवक की चाकू से गोद कर निर्मम तरीके से हत्या कर दी गई। ने दोस्त की ही हत्या कर दी हत्या के पीछे जमीन विवाद को कारण बताया जा रहा है। अमित मालवी ने ट्वीट करते हुए लिखा कि बिहार में अब दलीतों और पिछणों को प्रताड़ित किया जा रहा है। पीडिया रिपोर्ट के अनुसार बेगू सराय में एक होटल में लूट पाट के दौरान उसके मैनेजर को गोली मार कर जख्मी कर दिया गया। बक्षर के शहर में राम रेखा घाट स्थित रामेश्वरनात मंदिर में चोरों ने मुर्ति से सोने की आँख चोरी कर ली है। यह तमाम घटनाई इस बात को बताने की कोशिश कर रही है। हमने पोल में भी पूछा था अमरुजाला के आम लोगों से राय ली थी कि क्या बिहार में जंगलाज की वाप्सी होने वाली। तो भारी संख्या में लोगों ने कहा था कि हां सत्ता परिवरतन के बाद बिहार म जंगलाज की वाप्सी होगे। जिस तरीके की घटनाई सामने आ रही हमने आपको एक एक करके घटनाई बताई हैं इसके बाद तो लगने यही लगा है कि बिहार में जंगलाज की वाप्सी हो गई है। इस पूरे घटना करम पर आपकी प्रतक्रिया क्या है मैं कमेंट करके जबर बताएं